Hello and welcome to Bitinning. साथ में मिलकर शुरू करते हैं जिंदगी की दूसरी इनिंग। बालाजी के ट्वीट के बारे में बहुत चर्चा हो रही है इंडस्ट्री के अंदर, क्योंकि तीन दिन पहले बालाजी ने ये प्रेडिक्ट किया कि 90 दिन के अंदर bitcoin one million US dollar का हो जाएगा, मतलब 8.2 करोड़ का एक bitcoin हो जाएगा। लोग पागल हो गए, लोगों ने कहा यार ये कैसी prediction है, ऐसा होता है क्या, क्या ये हो सकता है कि bitcoin जो है वो वन मिलियन यूएस डॉलर का हो जाए नब्बे दिन के अंदर। और काफ़ी सारे लोग बालाजी के पीछे पड़ गए और you know criticise करने लगे बालाजी के बारे में, उल्टा सीधा बोलने लगे, मीम्स बनने लगे कि ऐसा भी कभी होता है कि नब्बे दिन के अंदर bitcoin जो है वो वन मिलियन यूएस डॉलर का हो जाए। तो इसमें कोई डाउट नहीं है कि जो नंबर उन्होंने प्रिडिक्ट किया है ये वाकई में क्रेजी नंबर है, लेकिन मोर देन that number जो इस video में आज हम बात करेंगे वो इस पे बात करेंगे कि आप एक मिनट को जो उनकी prediction है उसकी रीजंस उन्होंने क्यों ये प्रिडिक्ट किया उसकी तो हम चर्चा करेंगे, लेकिन मैं आपको सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि पहले बालाजी को समझो वो है क्या चीज़, आ, क्या उसका बैकग्राउंड है, क्यों उसने ट्वीट किया और क्या ट्वीट करने का उसको क्या फ़ायदा नुकसान है, इस पर चर्चा करते हैं। और फिर क्या वाकई में ये हो सकता है नहीं हो सकता, इसको भी चर्चा करेंगे। video को एंड तक जरूर देखिएगा, इंटरेस्टिंग video और आपको एक आइडिया लग जाएगा कि इस टाइम करंट सिचुएशन है क्या, राइट। तो इसको जानने की कोशिश करते हैं। देखिए बालाजी वो शख्स है जिसने जब पेंडेमिक आ रहा था, जब कोरोना वायरस स्प्रेड हो रहा था दुनिया भर में, तो कोरोना की अभी वो शेप नहीं आई थी कि जहाँ पे you know corona pandemic के रूप में हो जाएगा या, या उस टाइम ये नहीं हुआ था कि बॉर्डर क्लोज हो जाएंगे, नेशनलिज्म जाग जाएगा और you know लोगों को बंद कर दिया जाएगा उनके घरों के अंदर। अभी ये सब कुछ नहीं हुआ था, लेकिन बालाजी ने ये प्रेडिक्ट करा था। इनफैक्ट ये एग्जैक्टली ढाई महीने बाद जो बालाजी की प्रेडिक्शंस थी कि बॉर्डर्स क्लोज हो जाएंगे, लोग घरों के अंदर हो जाएंगे और काफ़ी सारी चीज़ें जो हमने पेंडेमिक में देखी ये बालाजी ने प्रेडिक्ट करी थी दो महीने पहले, you know. और जब दो महीने बाद ये सारी चीज़ें हुई तो लोग फिर सर्च करने लगे यार बालाजी के बारे में एंड ऑल। बालाजी वैसे भी crypto के अंदर और वैसे भी नॉन crypto के अंदर भी बहुत बड़ा नाम है। बालाजी हर you know बड़ी कंपनी के अंदर ऑलमोस्ट इन्वेस्टर है। बालाजी की खुद की एक किताब है the network state. Balaji web three के अंदर हेवीली इन्वेस्टेड है। बालाजी bitcoin को लेके हमेशा से you know vocal रहे हैं और बालाजी जो है कॉइन बेस की भी you know former CTO रह चुके हैं और भी बड़ी बड़ी कंपनीज में ही हैज वर्क्ड। सो ये बालाजी का प्रोफाइल है। बालाजी की खुद की जो नेटवर्थ है वो करीब 300 मिलियन यूएस डॉलर की बताई जाती है, राइट। तो और जो उनकी इन्वेस्टमेंट्स हैं वो तो वाइड स्केल पे है ही। देखिए जब इतना बड़ा आदमी होता है ना तो मैं ये मानता हूँ कि वो अपने कंफर्ट जोन में भी हो सकता है आदमी। अब बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि बालाजी ने अपना पॉडकास्ट चैनल शुरू करा है, उस पॉडकास्ट चैनल को पॉपुलर करने के लिए उन्होंने ये ये खेल खेला है, ये रचना रची है। ऐसा नहीं होता है। मेरे को लगता है कि जिसके पास 300 मिलियन यूएस डॉलर है, राइट, वो ऐसे ही अपने रेपुटेशन को स्टेक पे करके you know, जो कि इसकी रेपुटेशन बहुत अच्छी है ऑलरेडी। क्यों वो ऐसी फालतू की बेट करेगा कि जिसमें वो अपनी रेपुटेशन को किल कर लेगा? आप करोगे क्या अपनी रेपुटेशन से खिलवाड़? बहुत कम आपने देखा होगा कि लोग अपनी रेपुटेशन से खिलवाड़ करते हैं। तो उनकी रेपुटेशन ऑलरेडी इतनी बड़ी है बालाजी की कि उसको नहीं चाहिए कि उसको वो, वो ये ऐसी बेट खेल के अटेंशन गार्नर करेगा और अटेंशन आएगी तो लोग कहेंगे अच्छा इसका पॉडकास्ट भी है, चलो इसको जाके फॉलो करते हैं। ऐसा नहीं है। बालाजी ने जो prediction दी है ना, देखो उस, उसकी prediction का उसको पता था कि जैसे ही वो ये प्रेडिक्ट करेगा एक बहुत बड़ी नॉइज क्रिएट होगी। जब नॉइज क्रिएट होगी तो लोग बहुत चर्चा करेंगे कि यार ये बालाजी ने क्या प्रेडिक्ट कर दिया, ये ऐसी क्या रीजंस होंगे जिसकी वजह से ही होगा। क्योंकि जब लोग prediction को सुनेंगे तो लोग सबसे पहले क्या कहेंगे कि यार रीजन क्या है, ऐसा बालाजी के, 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 को क्यों लगता है कि ऐसा होगा। तो लोगों ने जाके रीजन पढ़ना शुरू करे। देखिए बालाजी का जो बेस है ये बात कहने में, बालाजी का कहना है कि फेडरल रिजर्व ने, जो फेडरल रिजर्व है, जो गवर्नमेंट ऑफ अमेरिका है, राइट, उन्होंने झूठ बोला पब्लिक के साथ। पब्लिक के साथ झूठ ये बोला कि भाई कि जो बैंकिंग सिस्टम है उसमें इनफ लिक्विडिटी है और बैंक्स के पास इनफ पैसा है, you know, कोई लिक्विडिटी का कोई क्राइसिस नहीं है। और लोगों को वो बोलते रहे कि, कि बैंकिंग प्रणाली जो है वो बिल्कुल स्वस्थ है और किसी तरह की कोई परेशानी नहीं है। लेकिन जो ये रिसेंट जो ये तीन इवेंट्स हुए जिसके अंदर जो तीन, तीन बैंक्स जो बैक टू बैक फेल हुए, जिसमें सिल्वर गेट हो गया, सिलिकॉन वैली बैंक हो गया और सिग्नेचर बैंक हो गया, ये तीनों बैंक्स का बैंकरप्ट होना बैक टू बैक ये क्लियर सिग्नल है कि all is not well in the American banking you know industry. जो अमेरिका के जो बैंक्स हैं वो कंगाल हैं, अमेरिका के जो बैंक्स हैं वो लोगों को पैसा नहीं दे सकते। And very soon we are going to see the repeat of 2008-2009 financial crisis, right. और 2008-2009 फाइनेंशियल क्राइसिस के बारे में मैं आपको बता दूं कि जब बैंकिंग सिस्टम जब फॉल होता है, मतलब मैंने आज एक ट्वीट भी किया है और मैं आपको एग्जैक्ट नंबर बताना चाहता हूं कि जब बैंकिंग सिस्टम फेल होता है तो एक के बाद एक फेल होता है। ये एक तरीके का कंटेजियन होता है जो एकदम फैल जाता है। आप इससे अंदाजा लगाओ कि जो आ, मैंने जो ट्वीट किया 2009 में जब बैंकिंग क्राइसिस 2008-2009 में आई थी ना, तो उस टाइम पे 140 बैंक कोलैप्स हुए थे 2009 में। 2010 में 157 बैंक्स कोलैप्स हुए थे और 2011 में 92 बैंक्स। इनफैक्ट 2009 से 2023 तक 513 बैंक्स जो हैं वो कोलैप्स हो चुके हैं अमेरिका के अंदर। और ये जो 2023 की जो स्थिति बनी और जिस तरीके से तीन बैंक्स जो कोलैप्स हुए, तो इसको कोलैप्स को जो इनके, क्योंकि कोलैप्स क्यों हुए, किस वजह से हुए? बैंक रन का मतलब ये होता है कि जब बहुत सारे लोग एक साथ जाते हैं अपने बैंक से विड्रॉल करने, और बैंक ने क्या कर रखा होता है, आपसे जो पैसे लिए होते हैं जो डिपॉजिटर से, उसको आगे लोन में बांट रखा होता है। जब वो लोन्स के अंदर बांट रखा होता है, रिस्की एसेट्स में बैंक इन्वेस्ट कर देता है, बैंक अपने पास वो पैसा रखता ही नहीं और बैंक ने आगे वो डिस्ट्रीब्यूट कर रखा है। अब जैसे बहुत सारे लोग जब वो डिपॉजिट मांगने जाते हैं, बैंक कहता है मेरे पास तो है ही नहीं।
तो ये जो फ्रैक्शनल बैंकिंग जो सिस्टम है, इसके अंदर यही लूप होल है कि जब बैंक अपनी मनमानी से चीज़ों के अंदर इन्वेस्ट करता है, you know loan बांटता है और पीछे से जब डिपॉजिटर पैसा माँगता है तो वो जो मिसमैच है उसके कारण काफ़ी सारा जो पूरा पूरा जो सिस्टम है वो ट्रस्ट पे तो चलता है कि ट्रस्ट बैंक्स और बैंक्स पे आप ट्रस्ट करके उन्हें पैसे देते हो और वो आगे उसको you know पैसे को अगर मिसयूज कर रहे हैं, जैसे कि सैम बैंकमैन फ्रीड पे आपने ट्रस्ट किया, आपने उसके पैसे भेजे उसके crypto एक्सचेंज में, उसने उसको मिसयूज किया और फाइनली क्या हुआ एफटीएक्स का। तो एफटीएक्स में और बैंक्स में फ़र्क क्या है फिर? आप अपने ट्रस्ट करके उनको पैसे दे रहे हो, आगे वो अपनी मर्जी से उसको पैसे को गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज, बॉन्ड्स, एक्सचेंज और लोन्स दे रहे हैं, you know तो बैंक का जो रोल है वो बैंक का रोल क्या है फिर? तो इसलिए ये बैंक बैंकिंग प्रणाली जब 2008-2009 में भी इसी वजह से धराशायी हुई थी, जब ट्रस्ट खत्म हुआ था, और आज भी वो ट्रस्ट जो है अपने लोवेस्ट पे है। तो इसी कारण से you know there are 186 banks जो कि लाइंड अप हैं इसी तरह की स्थिति में, जैसे ये तीन बैंक्स थे, वैसे एक सौ छियासी बैंक्स की लिस्ट है जहाँ टेंटेटिव यही सिनेरियो कि जिनका जो कोलैप्स है वो निश्चित है। अब ये बालाजी की prediction है कि ये कोलैप्स इतनी जल्दी होगा क्योंकि हम एक डिजिटल एरा में हैं आज के वक्त। बालाजी का ये कहना है कि भाई पहले जब बैंक रन होते थे उनमें विंडो मिल जाता था बैंक्स को, क्योंकि पहले डिजिटल लोग विड्रॉल, आज की डेट में आप नेट बैंकिंग और एप्लीकेशंस को यूज करते हो ना, तो फिंगर टिप्स पे है आपके विड्रॉल। पहले विड्रॉल आपको जाके बैंक के अंदर सिस्टमेटिक तरीके से करना पड़ता था, तो स्लो होता था बैंक रन। अब थोड़ी सी भी अगर न्यूज़ आती है, और पहले ट्विटर और फेसबुक इतने पॉपुलर नहीं थे कि जहाँ पे you know ये इतने बड़े प्लेटफॉर्म नहीं थे। अब ट्विटर के ऊपर आपने देखा कि कुछ बात चलती है किसी बैंक के बारे में और अल्टीमेटली वो पैनिक हो जाता है और अल्टीमेटली उसका इफेक्ट हमने बैंक्स को देखने को मिला। हमने पीछे कई स्टॉक्स को पंप होते देखा ट्विटर पे के थ्रू, टेलीग्राम चैनल्स के थ्रू। तो सिमिलरली आज के डिजिटल एरा में आप ये रोक नहीं सकते, आज की डेट में ये वायरल हो जाता है और विड्रॉल आपकी फिंगर टिप्स पे है, तो इसलिए कुछ घंटों के अंदर ही बैंक रन शुरू हो जाता है, राइट। तो ये स्थिति को देखते हुए Balaji Srinivasan का कहना है कि उसकी ये prediction है कि 90 दिन के अंदर bitcoin जो है वो वन मिलियन यूएस डॉलर का हो सकता है। देखिए मेरा ये टेक है कि बालाजी की जो prediction है वो बहुत ज़्यादा ये कह लीजिए कि एग्जैजरेटेड है। मैं भी नहीं मानता कि bitcoin one million US dollar का नहीं हो सकता 90 दिन के अंदर। उसको होने के लिए बहुत सारी चीज़ों का एक साथ होना ज़रूरी है। मतलब बहुत सारी चीज़ों में मतलब पूरी दुनिया का बैंकिंग सिस्टम कोलैप्स हो जाए, अमेरिका के अंदर रातों रात हाइपर inflation आ जाए, सरकार और पूरा सिस्टम चरमरा जाए, पूरी दुनिया के अंदर एक you know एक पैनिक का माहौल क्रिएट हो जाए। बहुत सारी चीज़ों का एक साथ होना बहुत ज़रूरी है। यहाँ तक कि यहाँ पे अब देखो एक तरफ जो एक्सचेंज, बहुत सारी बाइंग का होना बहुत ज़रूरी है, बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस का पैसा आना ज़रूरी है bitcoin के अंदर, लेकिन एक्सचेंज के पास क्या इतना bitcoin है, राइट? क्योंकि हम जानते हैं कि bitcoin 12-13 परसेंट ही उसकी सप्लाई है। ऊपर से जो एक्सचेंजेस हैं उनके ऑफ रैंप और ऑन रैंप बंद कर दिए गए हैं अमेरिका में, और भी बहुत सारे देशों में आप फियाट से bitcoin लेना आसान नहीं है एक्सचेंज पे, राइट। अगर आप इंडिया की बात करो तो यहाँ पे भी आप फियाट के थ्रू एकदम बैंक के ट्रांसफ़र करके bitcoin लेना कोई आसान काम नहीं है यहाँ पे। तो क्या जब इतना सिस्टम इतना ऑब्वियसली, और पी टू पी के ऊपर लोगों का ट्रस्ट नहीं है, पी टू पी के ऊपर लोकल बिटकॉइंस ऑलरेडी बंद है, पैक्सफुल पे भी कोई खास वॉल्यूम नहीं है, तो इससे क्या है कि पी टू पी भी नहीं है, ऑन रैम्प ऑफ रैम्प भी नहीं है, तो अचानक इतनी बाइंग होगी कैसे? ओटीसी के ऊपर you know there are very few professional OTC players in the market, trust नहीं है ओटीसी की मार्केट में लोगों का, रिटेल का तो वहाँ रीच भी नहीं है, तो फिर कैसे होगा? तो मुझे नहीं लगता कि 90 दिन के अंदर कोई bitcoin 1 मिलियन यूएस डॉलर का हो जाएगा। और मुझे ये भी नहीं लगता कि बालाजी की जो इंटेंशन थी वो ये थी कि 1 मिलियन यूएस डॉलर हो जाएगा और उन्होंने बेट अपनी रिपोर्ट, उनका, उनका जो मेन पर्पस है शायद ये कि लोगों का ध्यान जाए, लोगों का ध्यान जाए कि एक्चुअल में हो क्या रहा है, लोगों का ध्यान जाए कि क्यों फेडरल रिजर्व ने या फेडरल गवर्नमेंट ने वहाँ पे यूएस के अंदर किस तरीके से लोगों को झांसा दे रखा और झूठ बोला कि बैंकिंग सिस्टम बिल्कुल रोबस्ट है, लेकिन पीछे बैंक्स के पास पैसे ही नहीं है विड्रॉल्स के लिए, राइट। तो और इसको, इसको छुपाने के लिए जो फेडरल गवर्नमेंट है जो वहाँ पे यूएस में वो पैसे को प्रिंट करने का फिर से प्लान कर रही है, लिक्विडिटी प्रोवाइड करने का प्लान कर रही है। हमने देखा कि क्रेडिट स्विस जो बैंक है उसको यूबीएस ने एक्वायर किया और यूबीएस को कहीं ना कहीं पुश किया गवर्नमेंट ने स्विट्जरलैंड के अंदर कि भैया इसको खरीदो, और वो पुश यूएस से ही गया होगा कि अगर बैक टू बैक हमारे यहाँ 3 बैंक्स फेल, तुम्हारे यहाँ पे एक फेल, तो कितना बड़ा ये एक मार्केट के अंदर एक गलत सिग्नल जाएगा। So let's save this bank. कितने बैंक्स को बचाओगे आप? अगर आप देखो तो you know अगर 186 बैंक्स हैं और अगर वो सेम स्थिति में है जैसे हमने ये 3 बैंक्स को कोलैप्स होते देखा, तो ये कितनी बड़ी प्रॉब्लम है यूएस के लिए भी, वो कितनों को सेव करेगा, और सेव करने के लिए उसको ट्रिलियंस में पैसे को प्रिंट करना पड़ेगा। जब पैसे ट्रिलियंस में प्रिंट होंगे फ्यूचर में, तो बालाजी का ये कहना है कि जब कोई गवर्नमेंट अपने बैंकिंग प्रणाली को सेव करती है तो वो उसको बेल आउट करती है पैसे को प्रिंट करके, और जब पैसे को प्रिंट किया जाता है तो वो एक तरीके का इनडायरेक्ट टैक्स है जनता पे। क्योंकि होता क्या है कि जब आप पैसे को एक्सेसिव प्रिंट करते हो, पैसा मार्केट में आता है, जो नॉन प्रोडक्टिव पैसा है वो मार्केट में आता है, जैसे ही मार्केट में आता है तो एकदम वो लोग चीज़ों की डिमांड करने लगते हैं, लोग चीज़ें महंगी होने लगती हैं, तो वो हाइपर इन्फ्लेशन का विकराल रूप ले लेता है। आप क्लासिक एग्जांपल देखो अर्जेंटीना के अंदर, अर्जेंटीना एक one of the most progressive nation था, वहाँ one of the most you know best companies वहाँ से निकल के आ रही थी, और अचानक 100% इन्फ्लेशन से जूझ रहा है अर्जेंटीना, you know. तो ये तो हाइपर इन्फ्लेशन जो है वो बहुत तेजी से, पहले वो स्लो आपको लग रहा होता है, लेकिन जब वो हाइपर इन्फ्लेशन जब रूप लेती है तो वो घंटों के अंदर रेट बढ़ रहे होते हैं। तो ये फिर भी मैं prediction बालाजी की मैं एग्री नहीं करता हूँ पर्सनली, और मैं ये भी नहीं मानता कि बालाजी की prediction you know नब्बे दिन वाली जो है उनकी सही है। और आपको उस फोमो के अंदर लेना भी नहीं चाहिए डिसीजन, ना आपको इन्वेस्ट करना चाहिए ऐसे फोमो की वजह से या ऐसी प्रिडिक्शंस की वजह से। आपको जो करना चाहिए वो ये करना चाहिए कि इतने समझदार आदमी ने ये बात करी है तो इस बात का असली पर्पस क्या है। जैसे मेरा ये मानना है कि इतने बड़े आदमी ने अपनी रेपुटेशन को स्टेक पे लगा के पैसे कमाने के लिए ये कोई बेट नहीं खेली या लोगों को फोमो में लाने के लिए ये बेट नहीं करी। उनका मेन पर्पस था कि लोग ये समझें कि बेट के पीछे की वजह क्या है, राइट। बट ऐसा हुआ नहीं, मैं लोग वजह को छोड़ के अब prediction ये करने लगे कि बालाजी ने क्यों करा, बाल अच्छा ये क्या होगा, ये तो गलत है। Just see what he is trying to say. What he is saying is absolutely right. The base is right, the bet is wrong. So the base is right, the bet is wrong is probably the right way of looking at it. उनका बेस गलत नहीं है, बट उनकी prediction नब्बे दिन के अंदर bitcoin इतने का हो जाएगा, ये भी गलत है, मतलब ये भी सही नहीं है जो उनकी prediction है, राइट। तो बाकी आपको करंट सिनेरियो आपको दिख ही रहा है, आप अपने हिसाब से चीज़ों को एनालाइज कर ही रहे हो, बैक टू बैक की वीडियोस देख रहे हो। आपका जो कॉल ऑफ एक्शन है वो आपको समझ आनी चाहिए कि आने वाले टाइम में अगर फाइनेंशियल क्राइसिस आती है तो मुझे किस तरीके से फाइनेंशियल क्राइसिस को मैनेज करना चाहिए। अगर आप चाहते हो कि फाइनेंशियल क्राइसिस को किस तरीके से, सपोज करो कल को 2008 2009 जैसी सिचुएशन बनती है, तो आपको क्या करना चाहिए, आपको किस तरीके से फाइनेंशियल क्राइसिस के अंदर उसको झेलना चाहिए, उसको उसके लिए प्रिपेयर करना चाहिए। अगर आप ये ऐसा video चाहते हो कुछ तो कमेंट करके बताइएगा। I will be more than happy to make a video on how to counter you know financial risk या फाइनेंशियल क्राइसिस को कैसे आपको हैंडल करना चाहिए अगर 2008 की क्राइसिस रिपीट हो जाती है। कमेंट करके बताइएगा, video बनाने में बहुत मज़ा आएगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये वाला video भी पसंद आया होगा। आ, आया तो प्लीज़ कमेंट करेगा, लाइक करेगा, शेयर करिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा और फिर से मिलते हैं एक नई video के साथ। Thank you very much.